आज तीन अक्टूबर से शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो गई है। आज NPG News पर हम आपको बताएंगे छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में स्थित Maa Mahamaya मंदिर के बारे में। Maa Mahamaya मंदिर का इतिहास चौदह सौ साल पुराना है। बताया जाता है कि चौदह सौ साल पहले इस मंदिर का निर्माण हैहयवंशी राजाओं ने करवाया था। हैहयवंशी राजाओं ने राज्य में छत्तीस किलों के निर्माण के साथ साथ छत्तीस महामंदिरों का निर्माण भी करवाया था। उन्हीं में से एक है रायपुर शहर का महामाया मंदिर। Maa Mahamaya हैहयवंशी राजाओं की कुलदेवी हैं। हैहयवंशी राजा तंत्र साधना किया करते थे। इस मंदिर का निर्माण भी तांत्रिक सिद्धियों को पाने के लिए किया गया था। इस ऐतिहासिक मंदिर में साल में दो बार नवरात्र के समय चकमक पत्थर की चिंगारी से नवरात्र की पहली ज्योति जलाई जाती है। शारदीय और चैत्र नवरात्र में कुमारी कन्या जिसकी उम्र दस साल से कम होती है, उसे देवी स्वरूपा मानकर उन्हीं के हाथों ज्योति प्रज्वलित कराई जाती है। माना जाता है कि माँ के दरबार में जो भी मन्नत या मनोकामना मांगी जाती है वह कभी खाली नहीं जाती। माँ अपने भक्तों की झोली जरूर भरती हैं। Maa Mahamaya काली का रूप है, इसलिए इस मंदिर में काली माँ, महालक्ष्मी और माता समलेश्वरी तीनों की पूजा एक साथ होती है। मंदिर का गर्भगृह और गुंबद का निर्माण श्री यंत्र के रूप में हुआ, जो स्वयं महालक्ष्मी का रूप है। वर्तमान में माँ महालक्ष्मी, Maa Mahamaya और माँ समलेश्वरी तीनों की पूजा आराधना एक साथ की जाती है। कहा जाता है कि एक बार हैहय वंश के राजा मोरध्वज अपनी रानी कुमुदवती देवी के साथ राज्य के भ्रमण पर निकले। शाम होने पर राजा अपनी सेना के साथ खारून नदी के तट पर रुक गए। जब रानी अपनी दासियों के साथ स्नान करने नदी पहुंची तो उन्होंने देखा कि एक पत्थर का टीला पानी में तैर रहा है। तीन विशालकाय सांप फन काढ़े उस टीले की रक्षा कर रहे थे। ये देखकर रानी और दासियां डर गईं। जब राजा मोरध्वज को ये बात पता चली तो उन्होंने अपने राज ज्योतिषियों से विचार करवाया। ज्योतिषियों ने उन्हें बताया कि ये कोई टीला नहीं बल्कि देवी की मूर्ति है। राजा ने पूरे विधि विधान से पूजा पाठ कर मूर्ति को बाहर निकाला। जब मूर्ति नदी से बाहर निकली तो लोग ये देखकर हैरान रह गए कि ये कोई साधारण मूर्ति नहीं बल्कि सिंह पर खड़ी हुई मां महिषासुर मर्दिनी की अष्टभुजी भगवती की मूर्ति है। इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि खुद Maa Mahamaya ने ही राजा से कहा कि मुझे कंधे पर उठाकर मंदिर तक ले जाया जाए और मंदिर में मेरी स्थापना कराई जाए। राजा ने अपने पंडितों, आचार्यों और ज्योतिषियों से विचार विमर्श किया।
सभी ने सलाह दी कि भगवती Maa Mahamaya की प्राण प्रतिष्ठा की जाए। तभी जानकारी मिली कि पुरानी बस्ती क्षेत्र में एक नए मंदिर का निर्माण किया गया है, लेकिन ये किसी दूसरे देवता के लिए बना है। राजा ने उसी मंदिर को तैयार करवाकर देवी की भी स्थापना करवाई। शक्तिपीठ महामाया मंदिर की दैवीय शक्ति का एहसास आपको मंदिर में जाते ही हो जाता है। मंदिर के समृद्ध पौराणिक इतिहास और मान्यताओं के साथ ही इसकी बनावट की भव्यता और कारीगरी भी बेजोड़ है। तंत्र मंत्र साधना के लिए भी राजधानी के इस मंदिर का प्रदेश के शक्तिपीठों में विशेष स्थान है। मंदिर प्रांगण में एक यज्ञ कुंड भी है। मंदिर के दूसरे हिस्से की तरह ही इस कुंड का भी अपना इतिहास है। ऐसी मान्यता है कि कई साल पहले इस कुंड की जगह पर ही मंदिर के पुजारी के ऊपर बिजली गिर गई थी, लेकिन उन्हें कुछ नहीं हुआ। लोग इसे Maa Mahamaya की कृपा मानते हैं। जानकारों के मुताबिक मंदिर का निर्माण राजा मोरध्वज ने तांत्रिक विधि से करवाया था। इसकी बनावट से भी कई रहस्य जुड़े हुए हैं। मंदिर के गर्भगृह के बाहरी हिस्से में दो खिड़कियां एक सीध पर हैं। सामान्यतः दोनों खिड़कियों से मां की प्रतिमा की झलक नजर आनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। दाईं तरफ की खिड़की से मां की प्रतिमा का कुछ हिस्सा नजर आता है, लेकिन बाईं तरफ नहीं। Bureau report, N P G news.